ये तो आप सबको पता चल ही गया होगा कि भारत ने west indies को पहले ओडीआई में 5 विकेट से हरा दिया है, लेकिन इस मैच में कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ें हुई जिसके बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले ये कि virat kohli इस मैच में बैटिंग करते हुए ही नजर नहीं आए। फैंस जहां virat kohli के बल्ले से एक और दमदार पारी का इंतजार कर रहे थे, लेकिन virat भी इसमें क्या करते, क्योंकि west indies की टीम ही 114 के स्कोर पर ऑल आउट हो गई। इसके बाद भारत का पूरा बैटिंग ऑर्डर जो है वो चेंज नजर आया। ओपनिंग करने उतरे शुभमन गिल और Ishan Kishan. Ishan Kishan ने अर्धशतक लगाया। इसके बाद वन डाउन आए सूर्यकुमार यादव। सूर्यकुमार यादव के बाद हार्दिक पांड्या बल्लेबाजी के लिए, उसके बाद रविंद्र जडेजा आए, फिर शार्दुल ठाकुर आए और आखिर में रोहित शर्मा आए। लेकिन भारत की 5 विकेट गिरने के बाद भी virat kohli batting करते हुए नजर नहीं आए और ऐसा पहली बार है कि भारत की 5 विकेट गिरने के बाद भी किंग kohli batting करने नहीं आए। तो फैंस को एक बार फिर से निराशा के साथ ही लौटना पड़ा कि virat को फिर मैच में खेलते हुए नहीं देख पाए। अब दूसरी चीज़ ये है कि इस मैच में सूर्यकुमार यादव जब मैदान पर उतरे तो उन्होंने sanju samson की जर्सी पहनी हुई थी। इसका कारण क्या था? इसका कारण ये था कि sanju samson की जर्सी उन्हें इसलिए पहननी पड़ी क्योंकि सूर्यकुमार यादव ने अपनी जर्सी जो है वो फिट होने के लिए दी थी, लेकिन उन्हें साइज़ जो है वो लार्ज चाहिए था, लेकिन उसकी बजाय उन्हें मीडियम साइज़ की जर्सी मिली, जिसके बाद उन्हें sanju samson की जर्सी इस मैच में पहनने, पहननी पड़ी। और अब खबर ये है कि दूसरे ओडीआई के बाद उन्हें अपनी जिस साइज़ में जर्सी चाहिए थी वो मिल जाएगी। अब इस मैच में तीसरी चीज़ ये रही कि यहाँ पर कुलदीप यादव ने शानदार गेंदबाजी की और west indies के 7 विकेट भारतीय स्पिनर्स ने ही झटके। 4 विकेट कुलदीप यादव ने लिए और 3 विकेट रविंद्र जडेजा ने यहाँ पर हासिल किए। और west indies की टीम जो है वो अपने सबसे कम टोटल पर इस मैच में आउट हुई। 114 रन उनका ओडीआई में सबसे कम टोटल है। वेल, ये कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें इस मैच में हमें देखने को मिली। इनको लेकर आपकी क्या राय है, आपका क्या ख्याल है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।